बुद्धी हीन तनु जानी के सुमिरो पवन कुमार बल बुद्धी विध्या देहु मोही हरु कलेश विकार हमारे दर्शकों को हनुमान जयनती के पावन पर्वपर जै श्री राम कलियोग में अमर्ता का वर्दान प्राप्त करने वाले बल बुद्धी और विध्या के दाता सेवक धर्म और भक्ती की पराकाष्ठा के अग्रने हनुमान जी ऐसे सरल देव जिनके उपासक उनसे मित्रवत में भार करते हैं जो सिर्फ एक बार रदय से नाम राम का लेलो तो ही प्रशन्न हो जाते हैं ऐसे सरल देव का आज जनमोचसव है जन्मोच सभे भगवान राम के परंभक शिव के रूद्र अवतार और कल्यों के पालनहार प्रभु हनुमान का अश्ट सिद्धिनवनिधि के दादा असवर दीन जान की मादा रामर सायन तुमरे पास सदार हो रखु पति कैदास हनुमान जी के जन्म की कथा बहुत ही रोचक है कथा अनुसार समुन्दर मन्थन के बाद शिव जी ने भगवान विश्णू से उनका मोहिनी रूप देखने की इच्छा प्रकट की वही मोहिनी रूप जो उन्होंने देवताओं और असुरों को समुन्दर मन्थन के बाद दिखाया था विश्णू जी का आकरशक रूप देखकर शिव जी कामातूर हो गए और उन्होंने अपना वीरेपात कर दिया फिर वायुदेव ने शिव जी के बीच को ले जाकर वानर राजा केसरी की पतनी अंजना के गर्भ में प्रविश्च करा दिया और इस तरह अंजना के गर्भ से वानर रूप में जन्म हुआ भगवान हनुमान का कर दो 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 अरे वाह अब तक तो सौंदर्य समुद्र से निकल रहा था और अब आगास उतरने लगा है हे सुंदरी तुम कौन हो हे मन मोहिनी तुमने तो एक ही कटाक से हमारा मन मोलिया है क्या तुम हमें अपना परिचे नहीं दोगी मुझे जानकर भी आप मेरा नाम पूछ रहे हैं असुराज मैं तुम्हें जानता हूँ हाँ असुराज तभी तो आपने मुझे मन मोहिनी कहा भोग लग लग रही है शक्ति के परवत ज्यान के गुण के अतल समूत है अंजनी के अंत में क्या रहवे शिवरूद्र ओ पालक को सब कोद खिलाएं हरशत हो खूले न समाएं बाल हनुमान जय जय बाल हनुमान अमित चरित अतुलित वलवान शंकर सुवन हनुमान पर सुरदन सुमन बर सार है हनुमान जी के नामकरण की कथा भी बड़ी रोचक है ऐसा कहते हैं कि इंद्र के वज्र से हनुमान जी की ठुड़ी तूट गई थी ठुड़ी याने चिन और ठुड़ी को संस्कृत में हनु कहते हैं इसलिए उनको हनुमान का नाम दिया गया इसके अलावा भी राम भक्त के अनेको नाम हैं हम सब उन्हें बज्रंग बली, पवन पुत्र, संकट मोचन, मारुती नंदन, अंजनी सूत, केसरी नंदन, महावीर, कपीश, शंकर सुवन आधी नामों से पुकारते हैं नहीं बालक है जो शूरी को खाने जा रहा है तुम फेर आगे ठेरो रुक जाओ बालक मेरे माता पिता ने मुझे कभी इस प्रकार क्रोट से नहीं बोला तुम कोन अते हो मुझे क्रोट से बोलने वाले और किसलिए क्या तुम उस उपवन के माली हो जिसमें ये लाल फल लगा है तुम मुझे नहीं रोख सकते पहले इस राहू ने मुझे बहुत रप्त किया है अब मैं इसका हस्त कर दूँगा तुम जादर जै रुपान गया तुम सागर जै भरकिस्त कर दूँगा तुम जादर इस बालक से मेरी रक्षा कीजिए तुम जादर आप इस बालक से पराजित हो जाएंगे क्या रुख जाओ बालक ये मेरा अंतीम आदेश है मैं केवल अपने माता पिता के आदेशों का पालन करता हूँ और मैं सब समझता हूँ कि तुम मुझे क्यों रोक रहे हो तुम भी उस फल को खाना चाते हो ना लेकिन मैंने उस लाल फल को पहले देखा है इसलिए उस लाल फल पर पहला अधिकार मेरा है देवेंडर मेरी झात्रा करो हजडर बेवेंडर इस बालक पर बध्र का परहर करेंगे प्राफ हनुमान जैनती पर हिंदू मंदिर में दर्शन हितु जाते हैं कुछ लोग व्रतवीधारन करते हैं और कुछ समर्पन भाव के साथ पूजा करते हैं ऐसी मान्यता है कि ये पवन पुत्र ब्रह्मचारी थे इसलिए इन्हें जनेव भी पहनाई जाती है हनुमान जी की मुर्दियों पर सिंदूर और चांदी का वर्क चड़ाने की भी परंपरा है और नटकट हनुमान की सिंदूर चड़ाने को लेकर एक रोचक कता है ऐसा कहा जाता है कि एक बार हनुमान जी ने माता सीता को मांग में सिंदूर लगाते हुए देखा और फिर पूझ बेठे कि माता अब अपनी मांग में सिंदूर क्यों लगाती हैं धोले हनुमान को सीता जी ने जवाब दिया कि मेरे सिंदूर लगाने से प्रभू श्री राम की उम्र लंबी होती है और इसे देखकर वो मुझसे प्रसन हो जाते हैं बस फिर क्या था? पहुँचे राम दर्बार में उन्हें देखकर दर्बार में उपस्थित सभी लोग हसने लगे मगर प्रभु राम उनकी भक्ती को तुरंट समझ गए और उन्होंने अपने भक्त को गले लगा लिया बस तभी से उन्हें सिंदूर चड़ाया जाने लगा जिसे हम सभी चोला कहते हैं भक्त शीरो मानी अपने भग्वन को सरवंग सजाए रहे नोतन नोतन वस्त्रा भूशन प्रेम सहित पहनाए रहे हैं गुणमनी राम के तन पे सजके गहने गौरब पाए रहे हैं दास और दासी राम सिया को राजा रानी बनाए रहे हैं मैया एक प्रश्न पूछू ऐसी क्या बात है बजरंग बली जिससे पूछने के लिए तुम्हे अनुमती लेने पड़ रहे हैं मैया मेरे मन में एक जग्यासा है आप अपने मांग में ये कौन सा चून डालती है चून? ये चून नहीं है ये तो सिंदूर है इससे क्या होता है मैया? इससे मेरे स्वामी प्रसन्न होते हैं अच्छा महिया ये प्रभू को भाता है ये उन्हें बहुत भाता है और इसके अतिरिक इसे लगाने से उनकी आयू बढ़ती है प्रभू के आयू भी बढ़ती है इसमें कोई चमतकार है क्या इसमें तो बहुत बड़ा चमतकार है यही तो वो बस्तु है जिसकी कारण मेरा जीवन साथ्थक हुआ है देखने में तो बिल्कुल साधारन लगता है यदि मांग में लगाई हुई पतली सी रेखा से प्रभू इतने प्रसन्न होते हैं और उनके आयू में वृत्धि भी होती है तो यदि मैं इसे पूरे शरीर में मल लूँ तो वे तो बहुत अधिक प्रसन्न हो जाएंगे और उनकी आयू भी बहुत अधिक बढ़ जाएगे ऐसा ही करता हूँ क्या बात है माता चांके की मांग में तो ये सिंदूर रुख जाता है फिर मेरे शरीर पर क्यों नहीं रुखता जै श्री राम सीते आज हनमान नहीं दिखाई दे रहे हमारे कक्ष में होंगे आज वो सिंदूर का कौतुक कर रहे है सिंदूर का कौतुक? अर्थात? आज जब मैं मांग में सिंदूर लगा रही थी जैसा करने से मिले स्वामी का अनुराब सेवक वैसा ही करे लोक राज को क्या काया पर सिंदूर लगाए गर्व से कपी दर्बार में आए करने को प्रसंद भगवाँ सिंदूरी थोगने हनुआ इतना धेर सारा सिंदूर देखकर आज प्रभू कितने प्रसंद हो गए है निश्चित्य उनके आयू भी बढ़ गई होकी अब मैं सदा सिंदूर का प्रयोग करके प्रभू को प्रसंद रखा करूँगा हनुमान ये कौन से लीला रच रहा है प्रभू ये मेरी लीला नहीं है ये तो मैया का दिया हुआ क्यान है प्रभू आपको खुश करने के लिए ही मैंने अपने शरीर पर सिंदूर लगाया है आप प्रसंद है ना तुमारी मैया सीता ने तुम्हें क्या बताया है मैया ने कहा कि उनकी मांग में सिंदूर लगादे का प्रसन्न होते हैं और आपके आयू भी बढ़ती है हमारा धर्म विज्ञान पर भी आधारित है गोस्वामी तुलसिदास जी ने हनुमान 40 में आज से 500 वर्ष पुर्व दोहे के रूप में सूरी की दूरी दर्शादी थी जिसे हमारे विज्ञानिकों ने 19 सदी में खोजा तुलसिदास जी ने हनुमान 40 के माध्यम से बता दिया था कि जुक सहस्त्र जोजन पर भानू लिल्यो ताही मदूर फलजान अर्था युक मतलब 12,000 वर्ष सहस्त्र मतलब 1000 और योजन मतलब 8 मी जब इनका गुणा करेंगे तो सूर्य से धर्ती की दूरी 15 करोड 36 लाग किलो मिटर है जो हमारे शास्त्रों में पूर्व से उल्लेखि थे हनुमान जी का चरित्र प्रेडना दाई है उनकी जीवन काथा में धैर्य, त्याग, तपस्या और सहनशीलता के व्यापक उधारन देखने को मिलते हैं ऐसे अजर, अमर, हनुमान जी के चर्णों में हमारा साधरवंदल जै शीराम